सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Emitra Solution को और दबाइए घंटे बटन को हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले प्राप्त करने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गणेश ओझा और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Emitra Solution. दोस्तों, आज का वीडियो आप सभी वीएलई भाइयों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। जब आप यूटीआई से पैन कार्ड बनाते हो तो आपके सामने एक बड़ी प्रॉब्लम आती है मैक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर की, जो इंस्टॉल करना है आपको 20 सितंबर से पहले पहले। जैसे ही आप जो अपना डिजिटल सेवा पोर्टल खोलते हैं और वहाँ पर पैन कार्ड की साइट के ऊपर जाते हैं तो आपके सामने इस प्रकार से एक मैसेज इन्फॉर्मेशन आता है। उसमें लिखा हुआ dear user kindly note that VLE will be enable to access application after 20 September 2019, complete the Mac installation process before that. यानी आपको 20 सितंबर से पहले पहले मैक यूटिलिटी जो सॉफ्टवेयर है उसको इंस्टॉल कर लेना है। तो कैसे इंस्टॉल करोगे इसकी सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं। बिल्कुल सरल तरीके से बताऊंगा, ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी आपको इसको इंस्टॉल करने में। मेरे बताए वीडियो के अनुसार यदि आप करोगे, सारे स्टेप्स फॉलो करोगे तो आप कंप्लीटली इसको सही ढंग से इंस्टॉल कर सकोगे। तो आपको कोई भी स्टेप छोड़ना नहीं है। तो इस वीडियो को शुरू करूं इससे पहले मैं आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट करता हूं कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के साथ में बेल का आइकन भी दबा दें ताकि मेरे चैनल के जो लेटेस्ट वीडियो हैं उनकी नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल जाए। इसके साथ ही साथ आप मेरे वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। इसके साथ में ही कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखना न भूलें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। आपको क्या-क्या चीज़ों की आवश्यकता होगी वो मैं सारी बातें आपको बता देता हूँ। तो सब मैंने तो इसको इंस्टॉल कर लिया है तो मैं आपको सारा तरीका बताऊंगा। सबसे पहले आपको डिजिटल सेवा पोर्टल लॉगिन कर लेना है और यहाँ पर पैन कार्ड की सर्विस के ऊपर आपको आ जाना है। यहाँ पर आप पेन लिखोगे तो पेन लिखते ही इंटर प्रेस करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से ये दो ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर यूटीआई वाला आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो आप देख सकते हो कि मेरा जो पोर्टल है वो लॉगिन हो गया है। क्लिक हियर, तो यहाँ पर मैंने लॉगिन कर दिया है। ये लॉगिन हो गया। लॉगिन होने के बारे में आप देख सकते हो यहाँ पर कोई भी मैसेज नहीं आ रहा है। अब आप यदि यहाँ पर इंस्टॉलेशन मैनुअल है इसके अनुसार करोगे तो आपके बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। तो आपको कौन-कौन सी चीज़ें, आपको सिर्फ यहाँ से एक ही चीज़ डाउनलोड करनी है और वो है मैक यूटिलिटी का जो सॉफ्टवेयर है वो। तो यहाँ से दो मैक यूटिलिटी के सॉफ्टवेयर हैं आपके सिस्टम के अनुसार। यदि आपका सिस्टम 32 बिट का है तो आप ऊपर वाला सॉफ्टवेयर डाउनलोड करोगे, यदि आपका सिस्टम 34 बिट का है तो आप नीचे वाला सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लोगे। तो यहाँ पर क्लिक कर लोगे, क्लिक करते ही आपका जो सॉफ्टवेयर है वो मैक यूटिलिटी का वो डाउनलोड हो जाएगा। इसके बाद में आपको क्या-क्या चीज़ें डाउनलोड करनी है वो देख लो। सबसे पहले आपको डाउनलोड करना है जावा सॉफ्टवेयर। जावा डाउनलोड करना है आपको। जावा डाउनलोड आप कहीं से भी कर सकते हो, गूगल में सर्च करोगे तो आपको जावा का जो सॉफ्टवेयर है वो मिल जाएगा। जैसे ही आप यहाँ पर लिखोगे जावा, जावा का लेटेस्ट वर्जन है, आप डाउनलोड कर सकते हो। ऑफलाइन इंस्टॉलर, अब आपको चौंतीस बिट, चौंसठ बिट का करना है या बत्तीस बिट का, वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। मैं फाइल प्यूमा से करता हूँ लगभग, क्योंकि यहाँ पर जल्दी से मिल जाता है। आप फाइल हिपो की साइट से भी कर सकते हो, कहीं से भी कर सकते हो। आपको लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पर लेटेस्ट वर्जन दिया हुआ बत्तीस बिट का, तो मैंने यहाँ से डाउनलोड कर लिया है। मैं आपको दिखा देता हूँ अपने कंप्यूटर में। तो मैंने जावा का जो सॉफ्टवेयर है वो यहाँ पर डाउनलोड कर रखा है। इसके बाद में मैक यूटिलिटी का जो सॉफ्टवेयर था मैंने डाउनलोड कर लिया है। अब आपको और क्या करना है वो बताते हैं। दोस्तों, अब आपको करना है जावा को इंस्टॉल। ये दो काम हो चुके हैं, जावा डाउनलोड हो चुका है, मैक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड हो चुका है। अब आपको करना है जावा को इंस्टॉल। तो जावा का इंस्टॉल करने के लिए आपको इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर देना है। दोस्तों, मैं पहले इसे इंस्टॉल कर चुका हूँ, तो मेरे सामने समस्या आ सकती है, आपके सामने ये समस्या बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो मैंने इसको इंस्टॉल पहले से ही कर लिया है। मैं आपको दिखा देता हूँ अपने कंट्रोल पैनल में जा कर के। तो ये देखिए, मेरा जावा है जो लेटेस्ट 211 है वो इंस्टॉल है, और यहाँ पर भी आप देख सकते हो बत्तीस बिट का है जो मेरा डाउनलोड हो चुका है और मैंने इंस्टॉल भी इसको कर लिया है। तो आपको इसको इंस्टॉल करना है। तीसरे नंबर पर आपको क्या करना है, जावा पाथ बनाना है। जावा पाथ बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, मैं बिल्कुल सरल तरीका बताऊंगा। बहुत सारे लोगों ने इसका थोड़ा सा कठिन तरीका बताया, तो मैं बिल्कुल सरल तरीके से बताऊंगा। आपको कुछ नहीं करना। अब आपको यहाँ पर स्टार्ट बटन पर आना है और स्टार्ट बटन पर आते ही आपको यहाँ पर लिखना है E N V I. E N V I जैसे ही लिखोगे तो यहाँ पर दो फोल्डर आपके सामने आ जाएंगे, दो ऑप्शन दिखा देगा। तो आपको ऊपर वाला जो है edit environmental variable for your account, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने जावा का पहले से ही बना रखा है, तो मैं इसको एक बार डिलीट कर देता हूँ। तो अब आपको जावा का जो वेरिएंट है वो बनाने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा और वेरिएबल नेम, वेरिएबल नेम आपको क्या डालना है, यहाँ पर लिखना है J R, J R E और underscore H O M E, ये आपको लिखना है कैपिटल लेटर में। अब नीचे जो वेरिएबल वैल्यू है वो आपको क्या डालनी है वो मैं आपको यहाँ से बता देता हूँ। तो आपको जाना है सी में, सी में जाने के बाद में आपको जाना है प्रोग्राम फाइल्स में, प्रोग्राम फाइल्स में आपको ढूंढना है जावा को। तो इस जावा को ओपन कर लेना है और इसके बाद में जावा के अंदर जो फोल्डर है वो उसको ओपन कर लेना है। ये सारी फाइलें आपके सामने आ जाए, नो फाइल आएगी तो आपको यहाँ पर जो एड्रेस बार है इसके ऊपर क्लिक करना है। तो आप यहाँ पर क्लिक कर दोगे एक बार, क्लिक करते ही ये सारा सेलेक्ट हो जाएगा। आपको यहाँ से इसे करना है कॉपी, और कॉपी करने के बाद में आपको जो वेरिएबल वैल्यू है वो यहाँ पर पेस्ट कर देनी है और ओके बटन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर फिर ओके बटन पर क्लिक कर देना है। आपका जावा का जो पाथ था वो बन गया। अब आपको कमांड देनी है। अब आपको कुछ नहीं करना, ये सारी चीज़ें हो चुकी है, जावा डाउनलोड हो चुका है, जावा इंस्टॉल हमने कर लिया, मैक यूटिलिटी का सॉफ्टवेयर भी डाउनलोड कर लिया जावा का। अब आपको मैक यूटिलिटी का सॉफ्टवेयर आपको कहाँ डालना है वो मैं बताता हूँ। आप यहाँ से कॉपी करिए इसको, और सी, डी और ई जो भी है, आप जहां कहीं भी इसको पेस्ट करना चाहते हो आप इसको सेव कर सकते हो। जैसे मैं ई में सेव कर रहा हूं तो मैं यहाँ ई पर इसको पेस्ट कर देता हूँ। अब एक बात ध्यान रखना दोस्तों, आपका जो मेक यूटिलिटी का सॉफ्टवेयर है इसके आगे बत्तीस या चौंसठ लिखा होगा, आपको इसको हटा देना है। केवल मेक यूटिलिटी नाम आपको इसका रखना है और इसे कर लेना है एक्सट्रैक्ट। तो मैं यहीं ई में ही इसको एक्सट्रैक्ट कर चुका हूँ। इसके देखिए आगे बत्तीस लिखा हुआ तो आपको इसको हटा देना है, तो ये हट चुका है। तो ये काम हो गया एक्सट्रैक्ट का। अब आपको कमांड देनी है, तो यहाँ अब आपको यहाँ पर सी एम डी लिखना है। सी एम डी लिखोगे और यहाँ पर आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके और आप इसको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर दोगे और यस बटन पर क्लिक कर दोगे। अब यहाँ पर आपको छोटी-छोटी कमांड देनी है, तो आपको लिखना है यहाँ पर सी और डी और बैक स्लैश, यानी ये आपको बैक स्पेस के नीचे ही मिल जाएगा और आपको इंटर प्रेस कर देना है। अब यहाँ पर वो कमांड आपको देनी है जहाँ पर आपने मेक यूटिलिटी का सॉफ्टवेयर है जो डाला है, यानी कि आपने सेव किया है। तो मैंने ई में सेव किया है तो मैं यहाँ पर ई डाल दूंगा और इसके बाद में कॉलन और इंटर दबा दिया। ये अब ई में प्रवेश कर गया है हमारा जो कमांड है वो। तो अब ई में हमें क्या ढूंढना है, सी और D Mac utility, C D में मेक यूटिलिटी में अब हमें इसको पहुंचाना है। तो हमने इंटर प्रेस किया, ये मेक यूटिलिटी के फोल्डर में पहुंच गया। अब हमें वहां से सॉफ्टवेयर कौन सा डाउनलोड करना है, तो आपको लिख देना है सर्विस। सर्विस लगाने के बाद में डॉट, इसके बाद में बी ए टी और स्पेस इंस्टॉल। अब आपको इंटर प्रेस कर देना है। ये देखिए आपका जो सर्विस है already has been, the request service has already been started, यानी कि मैंने इसको पहले ही इंस्टॉल कर लिया है। तो अब ये मेरा कंप्लीट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर एग्जिट लिखना है और इंटर प्रेस कर देना है। ये बंद हो गया। अब हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। कमांड आप देख लीजिए। सबसे पहले आपको क्या क्या कमांड देनी है, आपको सबसे पहले सी डी और बैकस्लैश देना है। उसके बाद में आप डी या ई में से कोई भी जहां पर आपने सेव किया है मेक यूटिलिटी का सॉफ्टवेयर। एक बात ध्यान रखना कि मेक यूटिलिटी का सॉफ्टवेयर एक ही होना चाहिए। मैं आपको दिखा देता हूं। जैसे मान लो अब मेक यूटिलिटी का जो सॉफ्टवेयर है वो यहाँ पर देखिए, इसके अंदर कोई भी और मेक यूटिलिटी का सॉफ्टवेयर नहीं बना होना चाहिए या फोल्डर नहीं बना होना चाहिए, क्योंकि आप एक्सट्रैक्ट करोगे तो दो बन जाएंगे। तो आपको वहाँ से उसको कट पेस्ट करके और एक फोल्डर बना लेना है। अब इतना काम होने के बाद में आपको अपना कंप्यूटर रीस्टार्ट कर लेना है। यदि रीस्टार्ट करो तो कोई दिक्कत नहीं है, यदि नहीं करना चाहो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब हम जाएंगे सर्विसेज में, तो मैंने सर्विसेज खोल ली है। यहाँ पर यूटिलिटी देखिए आप लिखा हुआ है, तो स्टार्टेड ऑटोमेटिकली, तो आपको इसको रीस्टार्ट कर देना है।
बस ये स्टार्ट हो चुकी है। दोस्तों अब यदि आप पैन कार्ड की साइट है उसके ऊपर जाओगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। मैं दोबारा से दिखा देता हूँ लॉग आउट करके। ये देखिए, मैं अपना डिजिटल सेवा पोर्टल फिर से लॉगिन कर लेता हूँ और लॉगिन करके मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरे ये समस्या आती है या नहीं। यहाँ पर लिखेंगे पैन और इंटर दबा देंगे। यहाँ पर यूटिलिटी वाले में जाएंगे, UTI PAN कार्ड की साइट के ऊपर यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक कर देंगे और आप देख सकते हो कि हमारे सामने कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई। तो इस प्रकार से आप मैक यूटिलिटी का सॉफ्टवेयर है वो बहुत ही सरल तरीके से इंस्टॉल कर सकते हो और परेशानियों से बच सकते हो। आपको मैं कमांड फिर दिखा देता हूँ क्या क्या करना है। सबसे पहले आपको जावा डाउनलोड करना है और फिर, फिर मैक यूटिलिटी का सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड करना है और फिर जावा आपको इंस्टॉल करना है और फिर जावा का पाथ बनाना है। चार ही कमांड हैं, इसके बाद में चार ही नीचे इसकी सीएमडी में कमांड देने वाली है वो है। सबसे पहले आपको सीडी कमांड देनी है बैक स्पेस के साथ में और इसके बाद में बैक कॉलन के साथ में और इसके बाद में डी या ई में से कोई एक कमांड देनी है। ये कॉलन लगाना मत भूलना। इसके बाद में सी डी मेक यूटिलिटी लिखना है और सर्विस बैट इंस्टॉल करना है। तो इतनी कमांड के साथ में आप अपना काम यूटिलिटी सॉफ्टवेयर का इंस्टॉल करने का कर सकते हो बहुत ही आसानी से। यदि कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हो। व्हाट्सएप मैसेज करने के लिए मैं आपको अपना नंबर भी दे देता हूं। तो आपको इस नंबर पर सिर्फ मैसेज करना है व्हाट्सएप का। ये मेरा नंबर है, आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हो, मैं आपको इंस्टॉल करवाने की कोशिश करूंगा। तो धन्यवाद दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। तो यदि दोस्तों मेरी यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो मेरा वीडियो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखें। यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।